MetabolismoTV में आपका स्वागत है। आपके मेटाबॉलिज्म और स्वास्थ्य के बारे में सही जानकारी का स्रोत, वजन बढ़ाने वाला अविरल सपना। मैं फ्रैंक सुआरेज़ हूँ, मोटापा और मेटाबॉलिज्म के विशेषज्ञ। अच्छी नींद न लेना निश्चित रूप से मोटा करता है। वास्तव में यह साबित हो चुका है कि डायबिटीज़ के साथ भी, जैसे कि डायबिटीज़ वाले लोग ग्लूकोजा लेते हैं, अगर डायबिटीज़ वाला व्यक्ति अच्छी नींद नहीं लेता है तो उसकी ग्लूकोजा बहुत ज़्यादा होती है और शरीर में वज़न बढ़ाने का कारण ग्लूकोजा की उच्चता होती है। अच्छी नींद लेना ये मतलब होता है कि आप वज़न कम कर सकते हैं और अच्छी नींद नहीं लेना, अविरामित नींद, खराब नींद की गुणवत्ता ये मतलब होता है कि आप मोटा होंगे। तो हम नेचुरल स्लिम में करते हैं। नेचुरल स्लिम केंद्रों में एक मुख्य चीज़ है कि हम सबसे पहले ये सुनिश्चित करें कि व्यक्ति सो सकता है। हम सुनिश्चित करते हैं कि व्यक्ति सही तरीके से भोजन करने, सही पूरकों का उपयोग करने के लिए मदद करेगा ताकि वह दवाओं के बिना सो सके और नींद ले सके, क्योंकि यदि आप दवाओं के साथ सोते हैं तो आप मोटा हो जाएंगे। कुंजी है कि शरीर प्राकृतिक रूप से सो सके। जब आपके शरीर को स्वाभाविक रूप से नींद आती है और आपको एक आरामदायक नींद मिलती है, चाहे वह छः घंटे हों या सात घंटे, लेकिन बिना किसी रुकावट के और एक आरामदायक नींद होने पर आप बहुत आसानी से वजन कम करेंगे। जब तक आप अच्छी तरह से सो नहीं पाते हैं या रात में बार बार उठते हैं, आप निश्चित रूप से वजन कम नहीं कर पाएंगे, बल्कि आप और ज़्यादा मोटे होते जाएंगे। तो मैं एक ब्लैक बोर्ड के पास जा रहा हूं इसे समझाने के लिए, ध्यान दें। संबंधित नींद के कुछ मुख्य कारण होते हैं। सामान्यतः शरीर कैसे बनाया जाता है? आप सोने जाते हैं और छः, सात, आठ घंटे तक बिना रुके और ठीक से संगठित रूप से सोते हैं। यह आपके शरीर के लिए आवश्यक है क्योंकि यह आपको उचित आराम और स्वस्थ जीवन शैली की सुनिश्चित करता है। स्वास्थ्यपूर्ण न्यूनतम वास्तव में छः घंटे हैं। क्या आप मेरा पीछा कर रहे हैं? जी हाँ। अगर कोई व्यक्ति बड़ा होता जाता है, बड़ा होता जाता है, तो वह थोड़ा कम सोता है, नहीं? या लेकिन वास्तविकता यह है कि आपको कम से कम छह अविच्छेद्य और पुनर्निर्माणात्मक घंटे की आवश्यकता होती है। वास्तव में जब आप सुबह उठते हैं तो आपको अंतर महसूस होता है कि आपने अच्छी तरह सोया है, आप आसानी से बिस्तर से उठते हैं और आप यह भी महसूस करेंगे कि कपड़े भी बेहतर लगने लगते हैं, सब कुछ बेहतर होता है। क्योंकि जब आप अच्छी तरह सोते नहीं हैं तो हार्मोनल सिस्टम पर प्रभाव पड़ता है, क्योंकि यह तनाव का कारण होता है। Book the power of metabolism से तनाव मोटा करता है। डायबिटीज सिन प्रॉब्लम्स बुक में जो डायबिटिक्स अच्छी तरह सोते नहीं हैं वे डायबिटीज़ को नहीं नियंत्रित कर सकते। यानी यहाँ एक अध्याय है जिसका नाम है जो।
नींद आपके मधुमेह को नियंत्रित करती है। अगर आप अच्छी तरह सो नहीं पाते हैं तो मधुमेह को नियंत्रित नहीं कर सकते। क्या हर डायबिटिक जो अच्छी तरह सोता नहीं है उसे दवा की जरूरत नहीं होती? तो कुंजी है सोने की क्षमता। अब वह रुका हुआ सपना क्या पैदा करता है, ध्यान दें। अधिकांश मामलों में यह होता है कि जब हम मधुमेह के विषय में काम करते हैं तो यह निम्नलिखित होता है और हमें पता चलता है कि मधुमेह वालों के बीच अच्छी तरह से नहीं सोते हैं, लेकिन हमने देखा है कि जब मधुमेह वाला अपने आहार को सुधारता है, सही तरीके से खाना खाना शुरू करता है और स्वतः ही अच्छी तरह से सोने लगता है, और कई मधुमेह वाले जो हमें इंसुलिन, मेटफॉर्मिन और उसी प्रकार की चीज़ें उपयोग करके आए हैं। उच्च रक्तचाप के लिए दवाएं, क्योंकि लगभग 80 परसेंट मधुमेह रोगियों को उच्च रक्तचाप होता है। हमने देखा कि जब उनका पोषण नियमित किया जाता है और उनकी नींद नियमित की जाती है तो स्वचालित रूप से उन्हें इंसुलिन, मेटफॉर्मिन और उच्च रक्तचाप की दवाएं नहीं चाहिए, उन्हें डायरेटिक या कुछ और नहीं चाहिए और उनका ग्लूकोज पूरी तरह से नियमित हो जाता है, साथ ही वजन भी कम होने लगता है। खासकर मधुमेह रोगियों के लिए सबसे खतरनाक क्षेत्र होता है, क्या नहीं? अब ध्यान दें, वह सपना रुका हुआ है, रुका हुआ है। इसे ध्यान से देखें। ये एक रुका हुआ सपना है जो अभी तक पूरा नहीं हुआ है। कृपया ध्यान दें और इसे पूरा करने की कोशिश करें। ध्यान दें, रुका हुआ सपना। वह टूटा हुआ सपना एक सपना है जो आपके हार्मोनल साइकिल को तोड़ देता है। ये एक अद्यतित और अच्छी तरह से जागृत होने वाला सपना है। जब आपने अपने शरीर को संतुलित पोषण दिया है जिसमें प्रोटीन और कार्बोहाइड्रेट्स शामिल हैं, तो कार्बोहाइड्रेट्स की आवश्यकता होती है। इन्हें पूरी तरह से हटा नहीं सकते, ये वसा भी शामिल होती है। क्या आपको लगता है कि यह सही है? इसलिए संतुलित आहार खाने के लिए प्रोटीन और कार्बोहाइड्रेट्स दोनों की आवश्यकता होती है। वसा भी शामिल होती है और इन्हें पूरी तरह से हटा नहीं सकते। ये तीन एक दो और तीन एक स्वस्थ आहार के मुख्य घटक हैं और इन तीन को हमेशा मौजूद होना चाहिए। वास्तव में तेल के बिना किसी भी आहार से कुछ अच्छा हासिल नहीं किया जा सकता है, क्योंकि तेल शरीर के हार्मोन बनाने के लिए भी आवश्यक होता है ना, इसलिए तेल का सेवन अत्यंत महत्वपूर्ण है। कार्बोहाइड्रेट्स की आवश्यकता होती है क्योंकि वे मेरे मेटाबॉलिज्म को चालू करते हैं, और प्रोटीन बहुत आवश्यक होते हैं क्योंकि वे पुनर्निर्माण, मरम्मत और अन्य मदद करते हैं। मधुमेह के अनियंत्रितता, मोटापा की समस्या, अवयव प्रणाली की समस्या, हार्मोनल समस्या, तंत्रिका प्रणाली की समस्या, अवसाद, थायराइड में गांठें, ये सब समस्याएं मुख्य रूप से हमारी संस्कृतियों के कारण होती हैं, क्योंकि हम सभी कार्बोहाइड्रेट खा रहे हैं, सभी कार्बोहाइड्रेट। व्यापार कार्यक्षेत्र में कार्बोहाइड्रेटों से बहुत पैसा कमाया जाता है। कोई भी प्रोटीन से पैसा नहीं कमा सकता, कोई भी वसा से ज़्यादा पैसा नहीं कमा सकता। जहां काफ़ी पैसा कमाया जाता है वह है कार्बोहाइड्रेट। सोचिए कि आप एक सुपरमार्केट में पहुंचते हैं और आप देखते हैं कि सुपरमार्केट की सभी दीवारों पर क्या है।
वेल, सभी स्वस्थ सब्जियों, सलाद, फल, दूध और अन्य सब कुछ दीवारों में है, लेकिन आप सुपरमार्केट के केंद्र में जाते हैं और वहाँ खतरे का क्षेत्र है, क्योंकि वहाँ सिर्फ अनाज, रोटी, आटा, चावल, आलू, मिठाई सब कुछ सुपरमार्केट के बीच में है। स्टार्च होने वाले, चीनी होने वाले, हाई फ्रक्टोज कॉर्न सिरप वाले सभी चीज़ें वहाँ मिलती हैं। लगभग लगभग आप सुपरमार्केट से बच सकते हैं, खरीदारी कर सकते हैं और आपको स्वास्थ्य की ओर ले जाने की संभावना होगी ना, क्योंकि खतरा में है, क्योंकि पैसा छोड़ने वाली चीज़ है, इसलिए वहाँ के अधिक कार्बोहाइड्रेट हैं। तो क्यों होती है अविरामित नींद? वह सपना विच्छेदित हो जाता है क्योंकि व्यक्ति भोजन नहीं कर रहा है, जिसके कारण उसे तीन खाने करने की आवश्यकता होती है। उदाहरण के लिए, यदि कोई व्यक्ति एक डाइट करता है जहां उसका थाली एक डाइट थ्री एक वन के तरह नहीं है, बल्कि वह ज़्यादा कार्बोहाइड्रेट खाता है, ठीक है? अगर रात को सोने से पहले अधिक कार्बोहाइड्रेट खाएं और प्रोटीन कम खाएं तो उनके पास कोई प्रोटीन नहीं होता, कोई चर्बी नहीं होती, इसलिए संतुलन नहीं होता। जब तालमेल नहीं होता है, कार्बोहाइड्रेट प्रोटीन की आवश्यकता होती है। जब आप कार्बोहाइड्रेट्स को प्रोटीन के साथ मिलाते हैं तो शरीर इन दोनों का उपयोग करके एक पदार्थ उत्पन्न करता है जो यहाँ लिवर में जाता है। ये पदार्थ लिवर में उत्पन्न होता है। वह पदार्थ ग्लूकोजन कहलाता है। ग्लाइकोजन एक शर्करा है जो शरीर में आपूर्ति करता है। यह शर्करा ऊर्जा के रूप में उपयोग होता है जब शरीर को जरूरत होती है। चलो मान लेते हैं आपकी जिगर एक भंडारण टैंक है और जो रात में आपको जीवित रखता है और नींद में रखता है और शुगर को नियंत्रित करता है, वह है जो आपकी जिगर में होता है। लेकिन क्या होता है, हमने देखा है कि ग्लूकोजन मॉलिक्यूल ऐसी होती है। केंद्र में ग्लाइकोजन मॉलिक्यूल में एक प्रोटीन होता है और फिर ग्लूकोज की एक श्रृंखला होती है। ये काफी रोचक है। क्या हो रहा है? अगर प्रोटीन नहीं है तो ग्लूकोजन नहीं बना सकता है। इसलिए रात को सोने से पहले पर्याप्त प्रोटीन के साथ अपने कार्बोहाइड्रेट या सलाद या जो भी खाते हैं तो शरीर को ग्लाइकोजन निर्माण करने का कोई तरीका नहीं होता है जो उसे आपके नींद के दौरान जीवित रखेगा। इसलिए यह महत्वपूर्ण है कि आप सोने से पहले प्रोटीन लें। क्या हो रहा है? जब शरीर में पर्याप्त ग्लूकोजन नहीं होता है क्योंकि आपने पर्याप्त प्रोटीन नहीं खाया या संतुलित भोजन नहीं किया है, जैसे डाइट थ्री एक्स वन, तो फिर ग्लूकोजन नहीं होता है। जब ग्लूकोजन नहीं होता है तो शरीर चीनी को बनाए रखने में सक्षम नहीं होता है, क्योंकि जब आप सोते हैं तो ग्लूकोजन ही उस चीनी को बनाए रखता है। लेकिन यदि आपने पर्याप्त प्रोटीन का संतुलित रूप से खाना नहीं खाया है और आपने, चलो मान लो, सोने से पहले एक सीरियल खाया है, तो आपको अविरामित नींद होगी, क्योंकि जब आपके रक्त में ग्लूकोजा सिक्सठ मिलीग्राम प्रति डेसीलीटर से कम होता है, जिसे हाइपोग्लाइसीमिया कहा जाता है, तब आपके शरीर को जागृत करेगा और जगाएगा, क्योंकि आपके शरीर में शुगर की कमी होती है जो आपको निरंतर जगाता है, हाइपोग्लाइसीमिया। यह अवस्था हाइपोग्लाइसीमिया कहलाती है। जब आप यहाँ वर्णित उचित तरीके से खाना खाना शुरू करते हैं तो आप देखेंगे कि रात में आप जाग नहीं रहेंगे और आपकी नींद बिना रुकावट की होगी, जो मरम्मत करने वाली होगी, और फिर आप वजन कम कर सकते हैं और अपना मेटाबॉलिज्म सुधार सकते हैं। और मैं इसलिए यह बता रहा हूं क्योंकि सच्चाई हमेशा जीतती है। इसलिए ये एक महत्वपूर्ण तत्व है जो आपको स्वस्थ और संतुष्ट रखने में मदद करेगा।